How to remove watch icon from Facebook shortcut bar. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पर यहाँ देख सकते हैं, ये है आपका Watch Icon, ठीक है। तो दोस्तों ये जो Watch Icon है, आप इसको कैसे करके आपका जो शॉर्टकट बार है उसमें से रिमूव कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी चीज़ के रिगार्डिंग पर सेटिंग्स शो करके बताने वाला हूँ। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर किसी को जो है आ, उसके शॉर्टकट बार में Watch Icon चा, चाहिए होते हैं और किसी को नहीं चाहिए होते, ठीक है। तो दोस्तों आपको चाहिए शॉर्टकट बार यहाँ पर आ, उसमें जो है Watch Icon, तो दोस्तों आप सिंपली उसको जो है यहाँ पर इनेबल करके यूज़ कर सकते हैं या तो फिर आप उसको डायरेक्टली रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा यदि आपको ये नहीं चाहिए तो इसको कैसे रिमूव करना है। इसको रिमूव करने का यहाँ पर दो तरीका है। और दोस्तों जैसे आप इसमें क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर वीडियोस देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर आप जो है चैनल को जाके सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो शुरू करने से पहले, और साथ ही साथ bell icon को भी क्लिक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो यहाँ पर शुरू करते हैं और देखते हैं इसको रिमूव करने का तरीका। तो यहाँ पर दो तरीका है, तो पहले हम यहाँ पर पहला तरीका देखते हैं। तो पहला तरीका दोस्तों यहाँ पर काफ़ी आसान है। आपको यहाँ जो Watch Icon दिखाई दे रहा है उसको टैप एंड होल्ड कर देना है, ठीक है। टैप एंड होल्ड करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ये जो ऑप्शन है मिल जाएगा, second option remove from shortcut bar, ठीक है, रिमूव फ्रॉम शॉर्टकट बार। तो रिमूव फ्रॉम शॉर्टकट बार करने के बाद दोस्तों आपका जो Watch Icon है वो रिमूव हो जाएगा आपके शॉर्टकट बार से। उसके बाद आपको यहाँ पर ले चलता हूँ सेटिंग्स के अंदर पे, थ्री लाइंस पर क्लिक करना है और स्क्रॉल डाउन करके आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी पर चले जाना है और सेटिंग्स को सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपको मिलेगा दूसरा तरीका। स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाइए धीरे से और दोस्तों यहाँ पर आपको शॉर्टकट बार में क्लिक करना है और उसके बाद आपका जो यहाँ पर वॉच ऑप्शन है उसके ऊपर में टैप करके यहाँ पर इस बटन को डिसेबल करना है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर आपको शो करके बता देता हूँ इसको डिसेबल करके। तो यहाँ पर डिसेबल कर दिया, इसके बाद मैं इसको बैक करता हूँ और दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर Watch Icon जो है गायब हो चुका है, ठीक है, यहाँ से रिमूव हो चुका है। और दोस्तों यहाँ पर आपको नहीं मिलेगा आपका Watch Icon. यदि आपको इनेबल करना है तो सेम सेटिंग फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों ये है इसका तरीका। तो इस प्रकार से आप जो है आपके Facebook के शॉर्टकट बार से Watch Icon को रिमूव कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको जो है यहाँ पर वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.